चलिए, अगले अभ्यास की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है प्रकृति प्रत्यय पृथक कुरुत। ध्यान दीजिएगा, जो निर्देश है, इसमें प्रकृति प्रत्यय लिखा है। इसका मतलब यह है कि दो चीज़ें कही गई हैं। जैसे बालका बालकौ कहते हैं, औ का प्रयोग कहाँ किया जाता है? जब दो चीज़ों को हमको बताना होता है तो प्रकृति और प्रत्यय। प्रकृति मतलब प्रकृति कहते हैं धातु को, और प्रत्यय, धातु में जो प्रत्यय लगा है उनकी, तो प्रकृति प्रत्यय पृथक कुरुत, प्रकृतिश्च प्रत्ययश्च पृथक कुरुत, अर्थात प्रकृति और प्रत्यय, धातु और प्रत्यय दोनों को अलग करना है। अर्थात यहाँ पर कुछ शब्द दिए हुए हैं, उन शब्दों में जो शब्द हमको दिखाई दे रहा है वो वास्तव में कैसे शब्द है? वह शब्द जो है वह धातु और प्रत्यय से मिलकर बना हुआ रूप है। तो इनमें से मूल धातु क्या है उसको अलग करना है, और इसमें से कौन सा प्रत्यय जुड़ा हुआ है उस प्रत्यय को अलग करना है। धातु में जो प्रत्यय जोड़ते हैं उन्हें ये कृदंत प्रत्यय कहते हैं। धातु में सीधे जुड़ने वाले जो प्रत्यय होते हैं वे कृदंत प्रत्यय हैं। तो यहाँ पर कृदंत प्रत्ययों से युक्त कुछ शब्द हैं, उन प्रत्ययों को हमें अलग करना है। वैसे तो धातु में अलग अलग प्रत्यय जुड़ते हैं, जैसे तिंग प्रत्यय होते जुड़ते हैं जिसमें तीतः अंति ये प्रत्यय होते हैं, लेकिन यहाँ जो शब्द दिए हुए हैं इन शब्दों में कृदंत प्रत्ययों का योग है। तो पहला शब्द हम देखते हैं द्रष्टुम। द्रष्टुम यह जो शब्द बना है, इसको आप ध्यान से देखें तो इसमें मूल धातु जो है वो दिखाई देता है। मूल धातु है दृश्य। दृश्य मतलब होता है देखना। इसका रूप बनता है पश्य से, पश्यति पश्यता पश्यन्ति आप पढ़ते हैं, लेकिन जैसे लिट लकार में आते हैं तो वहां पर आप देखते हैं द्रक्ष्यति द्रक्षता द्रक्ष्यन्ति, इस तरह का रूप बनता है। तो द्रष्टुम जो कह रहे हैं तो इसका मूल धातु है दृश्य और इसमें प्रत्यय जुड़ा है तुमुन। ये तुमुन जुड़ा है, ये कैसे पता चलता है? देखिए, तुमुन प्रत्यय के विषय में आप जानते हैं, तुमुन प्रत्यय का योग जब किसी धातु के साथ होता है तब उसका तुम शेष बचता है। लेकिन यहां पर है दृश्य और इसके साथ में जब तुमुन का प्रत्यय होता है तो स के आगे त आने पर वो क्या हो जाता है, वह ट में बदल जाता है और इस तरह से वह बन गया क्या, द्रष्टुम। तुमुन प्रत्यय के लिए अर्थ में आता है। द्रष्टुम का अर्थ होता है देखने के लिए। तो देखने के लिए हमको कहना है तब क्या कहेंगे, तब वहां पर कहेंगे द्रष्टुम। सुनने के लिए तो श्रोतुम, जाने के लिए तो गंतुम, चलने के लिए चलितुम। तो इस तरह से तुमुन प्रत्यय के योग से विभिन्न धातुओं में तुमुन प्रत्यय के योग से इस तरह के अलग अलग शब्दों का निर्माण हम कर सकते हैं और विभिन्न वाक्यों में इसका प्रयोग कर सकते हैं।
विस्मृतवान, यह जो शब्द है, यह उपसर्ग के साथ मिलकर बना हुआ है। वी उपसर्ग है, स्मृ धातु है और अक्तवतु प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। स्मृति मतलब होता है स्मरण करना, याद करना। अक्तवतु प्रत्यय यह भूतकालिक प्रत्यय है, भूतकाल के अर्थ में इसका प्रयोग किया जाता है। और इसका अक्तवतु प्रत्यय से जो शब्द बनते हैं उन शब्दों के रूप तीनों लिंगों में चलते हैं। तो यहां पर जो शब्द आया है विस्मृतवान, यह पुल्लिंग का शब्द है। वी धन स्मृ धन क्तवतु पुल्लिंग का यह रूप है। विस्मृतवान, विस्मृतवन्तौ, विस्मृतवन्तः, इस तरह से इसके रूप बनेंगे। यदि स्त्रीलिंग की बात करें तो स्त्रीलिंग में यदि यह होता तब होता विस्मृतवती, विस्मृतवत्यौ, विस्मृतवन्त्यः, विस्मृतवन्त्यः, इस तरह से इसके रूप बनते स्त्रीलिंग में। तो यहां पर जो रूप दिया गया है यह है विस्मृतवान। तो इसके प्रकृति और प्रत्यय को अलग करना है तो केवल धातु को अलग नहीं करना है, धातु के साथ में और क्या लगा है इसको भी अलग करना है। तो धातु के साथ में उपसर्ग लगा हुआ है तो उपसर्ग को अलग करना है। तो उपसर्ग है वी, धातु है स्मृ और प्रत्यय है अक्त्वत प्रत्यय, पुल्लिंग का यह रूप है। और इसका तात्पर्य होता है स्मृति मतलब स्मरण करना, विस्मृत मतलब ये भूल जाना या खो जाना, इस अर्थ को देता है। मिलित्वा, मिल धातु है, अक्त्वा प्रत्यय है। इस प्रत्यय का प्रयोग कर अर्थ में होता है। जैसे किसी वाक्य में दो क्रियाएं हों तो एक क्रिया को संपन्न करके जब दूसरी क्रिया की जाती है तब पहली क्रिया जो संपन्न हो चुकी है, जैसे मैं पढ़कर विद्यालय जाता हूं, इस तरह के जो वाक्य होंगे तो जिसमें पढ़कर कहा गया, कर का जो योग है, इस अर्थ में अक्त्वा प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। तो कर किसमें लगा है? पढ़कर में लगा है। तो पठ धन त्वा बराबर पठित्वा, अहम पठित्वा विद्यालयम गच्छामि, मैं पढ़कर विद्यालय जाता हूं। इस तरह से वाक्य का, वाक्य में इसका प्रयोग होता है। तो यहां जो शब्द दिया, दिया हुआ है मिलित्वा, मूल धातु है मिल, मिल का मतलब होता है मिलना। आप अपने दोस्तों से मिलते हो ना, मित्रों से मिलते हो ना, घर जाकर अपने माता पिता से मिलते हो, परिवारजनों के साथ मिलते हैं। तो जो मिलना वाला अर्थ है, इस अर्थ में मिल धातु का प्रयोग किया जाता है। मिल धन त्वा बराबर मिलित्वा। अहम गृहम गत्वा, अहम गृहम गत्वा। मात्रा मिलामि, मैं घर जाकर माता से मिलता हूँ। अहम मात्रा मिलित्वा विद्यालयम आगच्छामि। अहम मात्रा मात्रा ये कैसे बना? मातृमूल शब्द है, इसका तृतीय विभक्ति का प्रयोग होता है। अहम मात्रा, माता से, अहम मात्रा सह मिलित्वा, मिलकर विद्यालय आगच्छामि, विद्यालय आता हूँ। तो इस तरह से मिलित्वा का प्रयोग किया जाता है। तो मिल मूल धातु है और अक्त्वा प्रत्यय है, यह कर अर्थ में प्रयुक्त होता है। तो इस तरह से मिलित्वा का अर्थ होगा मिल कर। खादितुम, खाद धातु है, खाद मतलब खाना, खाद मतलब खाना। हिंदी में जिस खाद का प्रयोग किया जाता है वह अलग है, हिंदी में जो संस्कृत में इसका अर्थ है खाने अर्थ में। धन तुमुन, खाद धन तुमुन इति खादितुम, तुमुन प्रत्यय का प्रयोग यहाँ पर हुआ है। कैसे पता चला? जैसे हम खादितुम को देखते हैं तो इसमें तुम लगा हुआ है और ये तुम बताता है कि इसमें तुमुन प्रत्यय है। जितने प्रत्यय होते हैं इसमें जितने हलंत वाले शब्द होते हैं इसका लोप हो जाता है, तुमुन का तुम शेष बचता है। जब किसी धातु के साथ में तुमुन प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है तब इसका तुम शेष बचता है और यह के लिए अर्थ में प्रयुक्त होता है। खाद धन तुमुन बराबर खादितुम, खाने के लिए। फलम खादितुम अस्ति, फल खाने के लिए है। इस तरह से वाक्य प्रयोग कर सकते हैं आप। कृतम, देखिए क्री धातु है और त प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। इस प्रत्यय का प्रयोग भी भूतकाल के अर्थ में किया जाता है। अक्त्वत्व प्रत्यय का प्रयोग कर्मवाच्य में किया जाता है और त प्रत्यय का प्रयोग, अक्त्वत्व प्रत्यय का प्रयोग जो है कर्तृवाचक वाक्य में किया जाता है और त प्रत्यय का प्रयोग कर्मवाचक वाक्य में किया जाता है। तो यहां पर कृतम यह जो शब्द आया है क्री धातु और त प्रत्यय। तो इस तरह से शब्द बनता है कृतम। इसके भी रूप जो हैं, ये तीनों लिंगों में बनते हैं। कृता भी होगा पुल्लिंग में, कृता होगा स्त्रीलिंग में, और कृतम यह बनता है नपुंसकलिंग में। तो यहाँ जो रूप दिया है कृतम, नपुंसकलिंग का यह रूप है। पठन, पठ धातु है, स्पष्ट दिख रहा है, पठ धातु और न न में हलंत लगा हुआ है। यह जो है सत्रि प्रत्यय के कारण हुआ है। पठ धातु में सत्रि प्रत्यय के योग से सत्रि प्रत्यय में अन जो शेष बचता है, पठ धन अन बराबर पठन, ये बना। तो इसका अर्थ हुआ पढ़ते हुए, वर्तमान कालिक प्रत्यय कहा जाता है। सत्रि और सानज प्रत्यय दो प्रत्यय होते हैं। सत्रि प्रत्यय का प्रयोग परस्मैपदी धातुओं के साथ होता है, सानज प्रत्यय का प्रयोग आत्मनेपदी धातुओं के साथ होता है। तो पठ चूंकि परस्मैपदी धातु है, इसलिए इसमें सत्रि प्रत्यय का प्रयोग हुआ है और इसका अर्थ होता है वर्तमान कालिक, अर्थात पढ़ते हुए। इसके जो रूप हैं ये भी तीनों लिंगों में बनते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसक लिंग में। रूप क्या क्या बनेगा? पुल्लिंग में रूप बनता है पठन, स्त्रीलिंग में रूप बनेगा पठंती, नपुंसक लिंग में रूप बनेगा पठत। और ये जब रूप बन गए विभिन्न लिंगों में तो इनके रूप भी चलते हैं। जैसे पुल्लिंग में इसका रूप होगा पठन पठंतौ पठंतः, स्त्रीलिंग में इसका रूप होगा पठंती पठंत्यौ पठंत्यः। जैसे नदी का रूप चलता है उसी तरह से पठंती, देखिए इकार को देखिए, दीर्घ ई का प्रयोग यहां पर होता है। जब हम पठंती कहते हैं तब ये धातु रूप है, ये प्रथम पुरुष बहुवचन में प्रयोग होता है। पठति पठता पठंती कहते हैं, यहां पर छोटी ई का प्रयोग हुआ है, ह्रस्व ई कहा जाता है, उसका प्रयोग है और इसका अर्थ होता है जाते हैं। लेकिन जब बड़ी ई का प्रयोग हो, दीर्घ ई का प्रयोग हो, जैसे पठंती, तो ये रूप गलत नहीं है, यह भी सही है। कैसे सही है? क्योंकि यह जो रूप है यह सत्रि प्रत्यय वाला रूप है। पठ धातु में सत्रि प्रत्यय लगा हुआ है, प्रथम विभक्ति एक वचन स्त्रीलिंग में, तब इसका रूप बनता है पठंती और इसका तात्पर्य होता है पढ़ती हुई।
यथा, जैसे, बालिका पठन्ति गच्छति, बालिका पढ़ती हुई जाती है, यह वाक्य है। अब इसको हम संस्कृत में क्या कहेंगे? तब वहाँ पर प्रयोग किया जाएगा, बालिका पठन्ति गच्छति, बालिका पढ़ती हुई जाती है। तो इस तरह से यहाँ जो रूप दिया गया है, कौन सा रूप है? यहाँ पर रूप दिया गया है पठन। तो पठ धातु है, सत्री प्रत्यय है, पुल्लिंग एक वचन का यह रूप है। तो इस तरह से कभी आपको शब्दों के रूप भी पहचानने के लिए कहा जाए तो उन रूपों को आपको पहचानना आना चाहिए कि वास्तव में जो शब्द दिया गया है उसमें धातु क्या है, उसमें प्रत्यय कौन सा लगा हुआ है, कौन से पुरुष का है, कौन से वचन का है और कौन से लिंग का है। तो इसका निर्णय आपको आना चाहिए। ऐसा कर, ऐसा यदि आप कर पाते हैं तो निश्चित रूप से आप संस्कृत को भली भांति समझ रहे हैं और निश्चित रूप से आप इसका अपने दैनिक जीवन में प्रयोग करने में समर्थ हो सकते हैं। आइए अब हम अपने अगले अभ्यास की ओर आगे बढ़ते हैं। अब अगला अभ्यास है अधोलिखित वाक्येषु अव्यय पदानि चित्वा लिखत। प्रश्न का जो निर्देश है वह कह रहा है कि नीचे लिखे हुए वाक्यों में अव्यय पदों को चुनकर लिखिए। नीचे लिखे हुए वाक्यों में अव्यय पदों को चुनकर लिखिए या लिखो। तो कुछ वाक्य यहाँ दिए हुए हैं, वाक्यों को एक बार मैं पढ़ता हूं। पहला वाक्य है भवान कुत्र गच्छति। दूसरा वाक्य है रामः ह्यः विद्यालयं गतवान्। तीसरा वाक्य है अद्य मम गृहम आगच्छतु। अगला वाक्य है राहुलेन सह राहुलेन सह एव क्रीडतु। अगला वाक्य है यदा श्रेया क्रीडति तदा सीता पठति। ये विभिन्न वाक्य हैं। इन वाक्यों में विभिन्न जो अव्यय पद हैं उनको चुनकर लिखना है। ध्यान दीजिएगा, किसी वाक्य में एक अव्यय पद हो सकता है या एक से अधिक अव्यय पदों का प्रयोग हो सकता है।
तो यहाँ जो नीचे दिए हुए वाक्य हैं, इन वाक्यों में भी किसी वाक्य में आपको एक अव्यय पद मिलेगा और किसी वाक्य में एक से अधिक अव्यय पद मिलेंगे। तो सबसे पहले हमको यह जानना होगा कि अव्यय पद किसे कहते हैं। तो अव्यय पद के लिए एक विधायक सूत्र है, वह सूत्र है सदृशम त्रिषु सदृशम त्रिषु लिंगेषु सर्वासु च विभक्तिषु वचनेषु च सर्वेषु यन्न व्येति तदव्ययम्। यह अव्यय का विधायक सूत्र है। इसका तात्पर्य क्या हुआ? सदृशम त्रिषु लिंगेषु, सदृशम मतलब एक समान होता है, यह बदलता नहीं है। किसमें नहीं बदलता है? त्रिषु, तीनों, लिंगसु, लिंगों में। यह तीनों लिंगों में नहीं बदलता है, अर्थात तीनों लिंगों में सदैव एक जैसा रहता है। सर्वासु च विभक्तिषु, और सभी विभक्तियों में भी यह समान रहता है, यह बदलता नहीं है। इसलिए लिखा गया सदृशम त्रिषु लिंगेषु सर्वासु च विभक्तिषु। यह तीनों लिंगों में एक समान होता है और सभी विभक्तियों में भी एक समान होता है। वचनेषु च सर्वेषु, और सभी वचनों में तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। तो तीनों वचनों में इसका स्वरूप जो है सदैव एक जैसा होता है। यन्न वेति तदव्ययम, और इन सभी में विभिन्न लिंगों में, विभिन्न विभक्तियों में, विभिन्न वचनों में यन्न व्येति, जिसका स्वरूप नहीं बदलता है, यत न, यन्न मतलब यत धन न, जो नहीं बदलता है, जो यत मतलब जो, न मतलब नहीं, जो नहीं, व्येति अर्थात व्यय होता है, न कम होता है न ज्यादा होता है। व्यय करने पर क्या होता है? यदि आपके पास कुछ राशियां हो, कुछ पैसे हों, उसको आप खर्च करेंगे तो कम होगा कि ज्यादा होगा? कम होगा। लेकिन कुछ चीजें ऐसी भी होती हैं जो बढ़ती हैं। क्या बढ़ता है? जैसे हाँ, बुद्धि, ज्ञान, इसको जितना खर्च करते हैं उतना बढ़ते जाता है। लेकिन अव्यय एक ऐसा तत्व है जो कहीं पर भी प्रयोग करते हैं, किसी भी लिंग में प्रयोग करें, किसी भी वचन में प्रयोग करें, यह परिवर्तन नहीं होता है। इसलिए कहा गया यन्न वेति तदव्ययम, जिसका स्वरूप नहीं बदलता है, व्यय नहीं होता है, वो यथावत होता है, सदृशम भवति तद अव्ययम, जो सदैव एक जैसा होता है वह अव्यय होता है।
तो ये एक अव्यय की एक सामान्य पहचान है। अब जो वाक्य यहाँ दिए हुए हैं, इन वाक्यों में आप उन शब्दों को देखिए और कौन से ऐसे शब्द हैं जिनका स्वरूप बदलता है और कौन सा शब्द ऐसा है जिसका स्वरूप नहीं बदलता है। तो जिसका स्वरूप बदल जाता है वह अव्यय नहीं है, लेकिन जिसका स्वरूप नहीं बदलता है वो अव्यय पद है। अब पहला वाक्य हम देखते हैं, भवान कुत्र गच्छति। भवान भवन्तौ भवन्तः, इसका रूप बनता है, अर्थात ये बदल जाता है। यदि हम एक वचन से द्विवचन में जाएंगे तो भवान से भवन्तौ हो गया, बहुवचन में जाएंगे तो भवन्तः हो गया, नहीं, रूप बदल गया, मतलब ये अव्यय नहीं है। अब गच्छति कह रहे हैं, तीतः अंति गच्छति गच्छता गच्छन्ति, इसका भी रूप बदलता है, इसका भी रूप बनता है, मतलब ये भी अव्यय पद नहीं है। अब कुत्र, अब इसका प्रयोग हम दूसरे वाक्य में करके देखते हैं। यहां जैसे वाक्य लिखा है भवान कुत्र गच्छति, अब इसको हम बदल देते हैं, भवान की जगह हम जिस त्वम कर दिए, त्वम कुत्र गच्छसि, भवान को भी बदल दिया और गच्छति को भी हमने बदल दिया, लेकिन कुत्र बदला क्या? नहीं बदला। इसी तरह से भवान को जैसे हम और बदल दें, ते कुत्र गच्छन्ति, अब बदला क्या? नहीं। अब हम वचन को भी बदल कर देख लिए, नहीं बदला। सीता कुत्र गच्छति या बालिके कुत्र गच्छतः, रूप बदला क्या? नहीं बदला। तो किसी भी वाक्य में, चाहे हम विभक्तियों में बदल लें, विभिन्न वचनों में बदल लें, लिंगों में बदल लें, कुत्र का स्वरूप नहीं बदल रहा है, इसलिए कुत्र क्या है? यह अव्यय पद है। तो इस तरह से हम इसकी पहचान कर पाएंगे। तो निश्चित रूप से आप अव्यय को समझेंगे तो इस तरह के पदों की पहचान कर सकते हैं। आइए अगला वाक्य देखते हैं। रामः यह विद्यालयम गतवान, यह वाक्य है। अब इसमें से देखिए कौन सा शब्द है जिसका स्वरूप नहीं बदलता है। रामः कहते हैं तो रामः रामौ रामा रामम रामा, रूप बदल रहा है, तो ये अव्यय पद नहीं है। विद्यालयम कह रहे हैं तो विद्यालय विद्यालय विद्यालयाः विद्यालयम विद्यालय विद्यालयान, इसका भी रूप बदल रहा है। गतवान गतवन्तौ गतवन्तः, इसका भी रूप बदल रहा है, मतलब ये अव्यय पद नहीं है। अब बच गए एक शब्द यह। यह का मतलब क्या होता है? बीता हुआ कल, तो इसका रूप बदलेगा क्या? तो इसका रूप नहीं बदलता है, इसलिए यह अव्यय पद है। तो इस तरह हम अव्यय पदों की पहचान कर पा रहे हैं। तो रामः यह विद्यालयम गतवान, इस वाक्य में यह यह क्या है? अव्यय पद है। अगला वाक्य देखते हैं, अद्य मम गृहम आगच्छतु।
अद्य मतलब होता है आज, मम मतलब होता है मेरे या मेरा या मेरी, तीनों। तो इसका जो रूप है, ये अस्मद मूल शब्द है इसका। अहम आवाम वयम मामा अवाम नौ अस्मान न मया अवाभ्याम अस्माभि मह्यम में अवाभ्याम नौ अस्मभ्यम न। अस्मत् अवाभ्याम अस्मभ्यम मम मे आवयोः नौ अस्माकं नः मयि आवयोः अस्मासु। तो इसके तो रूप बन रहे हैं। तो मम भी क्या है? ये अव्यय पद नहीं है। अब अगले आते हैं गृहम। गृहम गृहे गृहाणी रूप बनता है, ये भी अव्यय पद नहीं है। आगच्छतु आगच्छतु आगच्छताम आगच्छन्तु, इसके भी रूप बनते हैं, ये भी अव्यय पद नहीं है। तब यहाँ पर अद्य यह जो शब्द दिया गया है, ये क्या है? यह अव्यय पद है। तो इस तरह से हम इसकी पहचान कर पाते हैं। आगे बढ़ते हैं। राहुलेन सह एव क्रीडतु। राहुल मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन का यहाँ प्रयोग हुआ है, विभक्ति में बदल गया है। प्रथम विभक्ति में जाएंगे तो राहुला हो जाएगा, द्वितीय में आएंगे तो राहुलम हो जाएगा, तृतीय विभक्ति में आते हैं तो राहुलेन होता है, तो इसका रूप बदल रहा है, तो यह अव्यय पद नहीं है। क्रीडतु तूताम अंतु, क्रीडतु क्रीडताम क्रीडंतु, इसके भी रूप बनते हैं। क्रीड क्रीडतम क्रीडत, क्रीडान क्रीडाओ क्रीडाम, लोट लकार का रूप हो गया ये। इसी तरह से क्रीडति क्रीडता क्रीडंत, लट लकार में जाएंगे, अलग अलग लकार में जाएंगे तो अलग अलग रूप बनते हैं। लंग लकार में जाएंगे तो अक्रीडत अक्रीडताम अक्रीडन, अक्रीडः अक्रीडतम अक्रीडत, अक्रीडम अक्रीडाओ अक्रीडाम, इस तरह से स्वरूप बनते हैं। अर्थात इसका भी स्वरूप बदल रहा है, यह भी अव्यय पद नहीं है। सह और एव, ध्यान दीजिएगा, यहां पर स और ह, सह यह जो लिखा हुआ है इसका मतलब होता है साथ, और यह अव्यय पद है। क्यों? क्योंकि इसका स्वरूप जो है नहीं बदलता है। भवान मया सह चलतु, आप मेरे साथ चलो, तो सह का प्रयोग हम यहां करके देख लिए, नहीं बदला। एव, एव का मतलब होता है ही, इसका भी स्वरूप नहीं बदलता है। तो इसलिए इस वाक्य में सह और एव ये दोनों पद अव्यय पद हैं। आगे देखते हैं। यदा श्रेया क्रीडति तदा सीता पठति। श्रेया नाम है, संज्ञा है, जैसे आप लोगों का नाम होता है, है ना आपका नाम, बिल्कुल। तो जिस तरह से आपका नाम है उसी तरह से एक बालिका का नाम है श्रेया। इसी तरह से एक बालिका का नाम है सीता। तो यदा श्रेया क्रीडति, जब श्रेया खेलती है, तदा तब सीता पठति, सीता पढ़ती है। तो सीता सीते सीता, श्रेया श्रेये श्रेयाः, तो इस तरह इसके भी रूप बनते हैं। तो ये जो है, जो संज्ञा पद हैं, इनके रूप बनते हैं, शब्द हैं। तो ये अव्यय पद नहीं है। इसी तरह से क्रीडाति और पठति, तीतः अंति वाले क्रिया रूप इसमें प्रयुक्त हुआ है। क्रीडाति क्रीडतः क्रीडंती या पठति पठतः पठंती, इस तरह से इसके रूप बनते हैं। तो ये भी अव्यय पद नहीं है। अब जो शब्द बचे हैं, यदा यदा का मतलब होता है जब और तदा का मतलब होता है तब। इन दोनों पदों का स्वरूप नहीं बदलता है, इसलिए ये अव्यय पद हैं। तो अभी ये जो पांच वाक्य हम देखें, इसमें से प्रथम वाक्य है भवान कुत्र गच्छति, इसमें से कुत्र अव्यय पद है। रामः यह विद्यालयं गतवान, इस वाक्य में यह अव्यय पद है। अद्य मम गृहम आगच्छतु, इस वाक्य में अद्य अव्यय पद है। राहुलेन सह एव क्रीडतु, इस वाक्य में सह और एव ये दोनों अव्यय पद हैं। यदा श्रेय क्रीडति तदा सीता पठति, इस वाक्य में यदा और तदा ये दोनों अव्यय पद हैं। तो प्यारे बच्चों, पहले आप अव्यय पदों को पहचानना सीख लीजिए, अव्यय पद क्या है इसको जान लीजिए, फिर विभिन्न वाक्यों में जो शब्द प्रयुक्त होते हैं, संस्कृत में विभिन्न वाक्यों में प्रयुक्त होने वाले शब्दों को पद भी कहा जाता है। सुपतिकंतम पदम एक सूत्र है, उसके अनुसार से विभिन्न जो शब्द होते हैं उसमें या तो सुप प्रत्यय का प्रयोग होता है या तिंग प्रत्यय का प्रयोग होता है। सुप प्रत्यय का प्रयोग जो सुबंत कहते हैं, जिसको हम शब्द कहते हैं, शब्दों के साथ में जो प्रत्यय लगते हैं उन्हें सुबंत कहा जाता है। और तिगंत कहा जाता है जो धातुओं के साथ प्रयुक्त होते हैं, तीतः अंति ये जो प्रत्यय है ये तिगंत कहलाते हैं। तो सुप तिगंतम पदम ऐसा करके पद की एक परिभाषा संस्कृत में दी गई है। संस्कृत में, संस्कृत के वाक्यों में जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें पद भी कहा जाता है। इसका एक विधायक सूत्र है सुप्तिकंतम पदम। सुप्रत्यय उन प्रत्ययों को कहा जाता है जो शब्दों के साथ प्रयुक्त होते हैं और धातुओं के साथ प्रयुक्त होने वाले प्रत्ययों को तिगंत कहा जाता है। जैसे ती तह अंति सी थ थ आमी आवा आम कहते हैं ना, ये तिगंत प्रत्यय कहलाते हैं। तो सुप और तिंग प्रत्यय के योग से शब्द बनाए जाते हैं जिनका विभिन्न वाक्यों में प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह से विभिन्न वाक्यों में प्रयुक्त होने वाले जो शब्द हैं उनके रूप यदि बनते हैं तो वे अव्यय नहीं हैं, और जिन शब्दों के रूप नहीं बनते हैं, जो यथावत होते हैं, वे अव्यय कहलाते हैं।
तो इस तरह से हम अव्यय पदों की पहचान कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, वार्तालाप पाठ में हमने वार्तालाप से संबंधित बहुत सी बातों को देखा, सुना, समझा और जाना, और इसके आधार पर निश्चित रूप से हम संस्कृत में वार्तालाप करने की अपनी क्षमता में वृद्धि कर सकते हैं। और इस पाठ के आधार पर विभिन्न परीक्षाओं में जिस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, इनका भी हमने अभ्यास के माध्यम से अध्ययन किया। कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, उनकी तैयारियां हमें किस तरह से करनी है, ये हमने समझा है। तो इस तरह से हम इस पाठ को भली भांति समझ गए, ऐसा मैं मानकर चलता हूं। और निश्चित रूप से आपको सतत अभ्यास करने की आवश्यकता होगी, तब आप संस्कृत में वार्तालाप करने में समर्थ होंगे। अंत में सर्वेभ्यो नमो नमः।